दोस्तों, आप ही लोगों का कमेंट है और मैं आप ही लोगों के कमेंट के ऊपर आज इस वीडियो को बना रहा हूं, क्योंकि दोस्तों मैं अपना यूट्यूब चैनल में प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस शेयर करता हूं और 200 से 300 फ्रेंड हमसे एक ही क्वेश्चन पूछा है कि सर हम लोगों को master controller का वायरिंग के बारे में पूरा क्लियर बताइए। किसी के पास आपका रेजिस्टेंस बॉक्स एक स्टेप का है, किसी के पास तीन स्टेप का है, किसी के पास चार स्टेप का है और किसी के पास फाइव स्टेप का है। तो master controller का कनेक्शन हम लोगों को किस तरह करना है, जो master controller हम लोगों के पास आ रहा है, कोई बताया है कि हमारे पास सात गो किट लगा हुआ है, कोई बोल रहा है छः गो है, कोई बोल रहा है हमारे पास बारह किट है। तो इसका जो कनेक्शन है, कनेक्शन हमको किस तरह करना है दोस्तों, ये जो हम आज ये वीडियो बना रहा हूँ ये भी टोटली प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको master controller के ऊपर कभी भी वायरिंग करने में कुछ दिक्कत नहीं होगा, चाहे आपके पास एक स्टेप का रेजिस्टेंस बॉक्स रहे या आपका फाइव स्टेप का रहे। नमस्कार दोस्तों, technician tapan यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को master controller का वायरिंग जिस हिसाब से बताऊंगा, सेम टू सेम आपको एक बार मिला के देखना भी ज़रूरी है, तभी काम करने में काफ़ी सुविधा हो जाएगा। दोस्तों पहले जो फ्रेंड हमको सिंगल गडर के क्रेन के बारे में पूछा है उसके बारे में एक बार बता देता हूँ। सिंगल गडर का क्रेन में आपका क्या होता है, देखिएगा आपका एनो पुश बटन लगा हुआ रहता है। इसका एक तरफ आपका 110 वोल्ट सप्लाई रहता है और कोई कोई क्रेन में आपका 220 भी होता है और 110 भी होता है। मैं दोनों के बारे में आपको बता दे रहा हूँ। अगर यहाँ पे आपका 110 वोल्ट है तो उसके जगह अगर 220 का है तो यहाँ पर आपका एक फेज आएगा, सेम टू सेम कनेक्शन होगा, कनेक्शन में आपका कुछ भी चेंज नहीं होगा। ये जो एनो पुश बटन है, एनो पुश बटन से क्या होता है, एक रिवर्स के लिए एनो पुश बटन लगा हुआ रहता है, एक फॉरवर्ड के लगा हुआ रहता है। जब तक आप पुश बटन को दबा के रखिएगा तभी तक आपका मोटर चलेगा, जैसे ही छोड़ दीजिएगा वैसे ही आपका मोटर बंद हो जाएगा। यही कनेक्शन दिया हुआ रहता है। लेकिन सिंगल गडर के क्रेन में आपका क्या दिक्कत होता है कि जो मेन होस्ट का मोटर है, मेन होस्ट का मोटर के लिए एक रेजिस्टेंस बॉक्स रहता है और रेजिस्टेंस बॉक्स में देखिएगा जो आपका डी, ई और एफ, इसमें आपका रोटर का कनेक्शन दिया हुआ रहता है और इसमें आपका सिर्फ क्या होता है, एक ही स्टेप का रेजिस्टेंस बॉक्स लगा हुआ रहता है। डी ई एफ रहेगा और डी वन एफ वन और E one, यही तीनों रहता है। इसमें क्या करना है दोस्तों, अगर एक रेजिस्टेंस के लिए कॉन्टेक्टर दिया हुआ है तो आपको स्मूथली मोटर चालू करने के लिए आपका दिया हुआ है। अगर आप इसको खोल के फेंक दीजिएगा तो क्या होगा, रेजिस्टेंस बक्सा आपका गर्म होगा। गर्म ना हो इसीलिए एक स्टेप का रेजिस्टेंस कंपनी लगा के दिया है, बहुत कुछ सोच समझ के ही लगा के दिया है। जैसे दोस्तों प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, तो इस पे जो सिंगल गडर का क्रेन है इस पे भी मैं काम किया हूँ। ये जो आप कॉन्टेक्टर है D one E one F one, इसको आप खोल के फेंक दीजिएगा तो उसके बाद क्या होगा, रेजिस्टेंस बक्सा आपका थोड़ा गर्म होने लगेगा। और कभी-कभी जब आपका सिंगल गडर में क्या होता है, पाँच टन और सात टन इसी साइज में ज़्यादा क्रेन रहता है। जब आप लोड उठाइएगा तो देखिएगा रेजिस्टेंस बक्सा आपका गर्म हो रहा है। अब रेजिस्टेंस बक्सा में क्या होता है दोस्तों, इसी टाइप का कोई वायर लगा हुआ रहता है या आपका प्लेट लगा हुआ रहता है। तो ये क्या होगा, ये आपका डी ई एफ है। डी ई एफ में एकदम पूरा फुल रेजिस्टेंस काम करेगा, क्योंकि इसका पीछे तो आपका शॉर्ट किया हुआ है। मैं इससे पहले भी आप लोगों को समझाया हूँ, तो आप अपने से सोच लीजिए कि अगर हमारा रेजिस्टेंस बॉक्स काम नहीं करेगा तो क्या हो सकता है। यहाँ से एक स्टेप का कटआउट दिया हुआ रहता है और उसी को आप हम लोग डी वन ई वन और एफ वन बोलते हैं। तो ये कटआउट अगर नहीं करिएगा तो पूरा रेजिस्टेंस बॉक्स आपका काम करेगा, तो रेजिस्टेंस बॉक्स ऑटोमेटिकली आपका गर्म होगा। तो अगर आप जो कमेंट किए हैं तो मैं बोलूँगा कि अगर रेजिस्टेंस कॉन्टेक्टर आपका लगा हुआ था स्टेप वन का, तो वो आप लगा दीजिएगा, और उसका जो ऑटोमेटिक किस तरह ऑपरेट होता है उसके बारे में भी मैं वीडियो बनाया हूँ एक्जुलरी होस्ट के नाम से, आप वीडियो को देख लीजिएगा। तो अगर आपके पास एक रेजिस्टेंस लगाना है तो एक ही का कनेक्शन करना है। मैं आगे आपको वो भी बताऊंगा कि एक रेजिस्टेंस का कनेक्शन किस तरह करना है और पांच रेजिस्टेंस का कनेक्शन आपको किस तरह करना है। दोस्तों ये हमारा master controller है, ठीक है, ये हमारा जीरो पोजीशन है। तो हमारा ज़्यादातर आपका क्या होता है, आपका फाइव स्टेप का रेजिस्टेंस आप आ रहा है, और हम लोगों को क्या है कि जो तीस टन, चालीस टन या अस्सी टन ये सब जो क्रेन है इसमें आप देखिएगा बड़ा बड़ा रेजिस्टेंस बक्सा लगा हुआ रहता है। क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के साथ प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ और प्रैक्टिकल जैसा ही बात करूँगा। तो सबसे पहले हमारा क्या होता है, master controller में आपका एक न्यूट्रल किट रहता है। तो सिर्फ न्यूट्रल किट देखने से नहीं होगा, जो मैं डायग्राम बना के समझाता हूँ उसके बारे में भी समझ समझना पड़ेगा किस तरह। दोस्तों ये हमारा न्यूट्रल किट का पहले देखना पड़ेगा कि हमारा डायग्राम में सिंबल किस टाइप का है। देखिएगा मैं इसी टाइप का हमेशा आपका सिंबल दे के समझाता हूँ।
इसका मतलब है दोस्तों, चाहे आप रिवर्स साइड चलाइए या फॉरवर्ड साइड चलाइए, न्यूट्रल किट आपका जब master कंट्रोल बीचों बीच होगा तभी आपका ये किट काम करेगा, और जैसे ही आप एक नंबर में लगाइएगा तब ये एनओ हो जाएगा, ठीक है। और इसका सिंबल आपका इसी टाइप का दिया हुआ रहता है। अभी इसके साथ हम एक रिवर्स का किट जोड़ेंगे और एक फॉरवर्ड का किट जोड़ देता हूँ, ठीक है। तो हमारा दो किट हो गया, एक रिवर्स के लिए हो गया, एक हमारा फॉरवर्ड के लिए हो गया, ठीक है। अभी रिवर्स मतलब हमारा मोटर उल्टा तरफ घूमेगा, फॉरवर्ड मतलब हमारा सीधा तरफ घूमेगा। अभी जो हमारा ये न्यूट्रल किट है, चाहे एक नंबर में चलाइए या दो नंबर में चलाइए, तब तक ये क्या होगा, एनओ रहेगा। इसी टाइप का आपका एनओ बना हुआ रहेगा। एक एनओ मैं यहाँ बना देता हूँ, ये हमारा एनओ है, एनओ हो जाएगा, तब इसका कोई काम नहीं है। जब आपका master कंट्रोल बीचों बीच होगा तब फिर ये एनसी होगा। अब ये जो हमारा न्यूट्रल किट है, न्यूट्रल किट हमारा किसके साथ मतलब इंटरलॉक दिया हुआ रहता है, प्रोटेक्टिव पैनल के साथ इंटरलॉक दिया हुआ रहता है। प्रोटेक्टिव पैनल में जो मेन कॉन्टेक्टर आपका लगा हुआ है, ये किट आपका काम करेगा तो प्रोटेक्टिव पैनल का मेन कॉन्टेक्टर ऑन होगा। इसको हम लोग क्या करते हैं, बाईपास कर देते हैं। इसीलिए क्या होता है दोस्तों, ड्राइवर गया केबिन में और जाने के बाद आपका जैसे ही ऑन वाला पुश बटन ऑन करता है तुरंत क्रेन चालू हो जाता है। चाहे आपका एलटी का master कंट्रोल लगा रहेगा या सिटी का या एक्चुअली रेस्ट का, किसी का भी आपका लगा रहेगा तो तुरंत चालू हो जाता है अगर इस किट को आप बाईपास कर देते हैं तो। इसीलिए ये क्या होता है कि न्यूट्रल जब तक आप नहीं कीजिएगा, master कंट्रोल को बीचों बीच नहीं कीजिएगा, तब तक आपका क्रेन चालू नहीं होगा। तो इस किट का कनेक्शन होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो क्या होगा, ड्राइवर जैसे ऑन करेगा कुछ ना कुछ एक्सीडेंट होने का चांस रहता है। दोस्तों अभी आता है हमारा रिवर्स वाला और फॉरवर्ड वाला। तो हमारा जो ये न्यूट्रल वाला किट है, न्यूट्रल वाला का किट का तो आप काम जान गए हैं। अब बाईपास करके चलाना है या बिना बाईपास का चलाना हो तो आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो रिवर्स के लिए हम किस टाइप का सिंबल देते हैं, रिवर्स के लिए देखिएगा हम हमेशा आपका इसी टाइप का सिंबल देता हूँ। इसका मतलब है दोस्तों, जब हमारा मोटर उल्टा तरफ घूमेगा मतलब हमारा आरिया होगा, आरिया होगा मतलब नीचे तरफ आएगा, ये नीचे तरफ का आपका सिंबल दिया हुआ है, ठीक है। ये रिवर्स वाला किट है। और जब हमारा फॉरवर्ड हो जाएगा तो फॉरवर्ड के लिए हमारा किस टाइप का सिंबल देना पड़ेगा, फॉरवर्ड मतलब हमारा मोटर तो सीधा तरफ घूमेगा ना, तो हमारा ऊपर तरफ सिंबल देना पड़ेगा। ये देख के भी आदमी मतलब जो भी इलेक्ट्रिकल में काम करता है, हर आदमी ये सिंबल देख के समझ जाएगा कि कौन हमारा ऊपर तरफ जाएगा, कौन हमारा नीचे तरफ आएगा, कौन हमारा बीचों बीच रहेगा। तो ये हमारा हो गया तीन गो किट का काम। अभी दोस्तों क्या होता है, जब आपका जो मान लीजिएगा 10 टन, 15 टन, 20 टन, 40 टन, 80 टन, दिनों दिन क्या हो रहा है, बड़ा बड़ा फर्निस आ रहा है। पहले मैं जब काम करता था 500 के जी एक टन का फर्निस आता था, अभी आपका 40 टन, मेघालय में तो 60 टन का फर्निस लग गया है, इंडक्शन फर्निस। तो उसके लिए क्या है, क्रेन भी तो आपका बड़ा बड़ा आएगा। क्रेन जब बड़ा होगा तो हर चीज़ आपका बड़ा बड़ा होगा। तो हर चीज़ जब बड़ा बड़ा होगा तो उसको स्मूथली काम भी तो कराना ज़रूरी है। जैसे पैनल है, पैनल में देखिएगा छः टन, आठ टन, दस टन या तीस टन या चालीस टन कोई भी पैनल आप देख लीजिए, देखिएगा डीसी चोक लगा हुआ रहता है। तो डीसी चोक का काम हम लोगों को क्या है, स्मूथ डीसी बनाना। तो सेम टू सेम दोस्तों ये जो master controller है, master controller का कनेक्शन भी आपको इस टाइप से करना पड़ेगा कि हमारा रेजिस्टेंस बॉक्स गर्म ना हो और स्मूथली एकदम चालू हो जाए। wmi और saico क्रेन में यही सेम फंक्शन रहता है। wmi और saico क्रेन में जब आप 120 टन 200 टन का क्रेन में काम कीजिएगा तब देखिएगा resistance one, resistance two, resistance three, resistance four, resistance five, resistance six, छः नंबर तक आपका लगा हुआ रहता है रेजिस्टेंस कॉन्टेक्टर का। तो इसको हमको समझना किस तरह है, हमारा ये हो गया तीन गो हाथ, ये हमारा एक हाथ हो गया, ये हमारा दो हाथ हो गया। तो कोई भी master control में बिना रिवर्स फॉरवर्ड का किट का आपका चलेगा नहीं, और ये दोनों हाथ आपको लगाना ही पड़ेगा। तो इसके साथ हम और एक हाथ जोड़ेंगे। पहले कौन सा हाथ जोड़ेंगे कि हमारा जो रिवर्स और फॉरवर्ड चलेगा तो ये हमारा स्मूथली कैसे चालू होगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे तो हमारा 110 वोल्ट सप्लाई दिया हुआ है, ठीक है। ये जो किट है ये हमारा ब्रेक के लिए कि कुछ एक्सीडेंट होने से पहले तो हमको बचना है ना। गाड़ी को जब आप चलाइएगा, जब ब्रेके नहीं रहेगा तब तो जाके एक्सीडेंट हो जाएगा, धक्का मार दीजिएगा। इसीलिए एक ब्रेक के लिए ज़रूरी है। तो ये हमारा ब्रेक के लिए जो ब्रेक थायरिस्टर का कॉन्टेक्टर है उसके लिए एक किट है, वो भी हमारा एनओ ही रहता है और इसका भी सिंबल आपका सेम टू सेम ऐसा ही देना पड़ता है, इसलिए कि रिवर्स और फॉरवर्ड दोनों में काम करेगा। तो दोस्तों हमारा यहाँ पे चार गो हाथ हो गया। master controller मतलब जितना किट बढ़ेगा तो उसका हाथ उतना बढ़ेगा, एक साथ में काम कर सकता है। देखिएगा जो हम लोग माँ दुर्गा का नाम मैं बता रहा हूँ, उसका दस गो हाथ था, तो दस गो हाथ मतलब तो दस गो काम करेगा ना। तो ये जो master controller भी उसी टाइप से काम करता है कि इसमें हम हाथ बढ़ाते रहते हैं और जितना हाथ बढ़ाएंगे master कंट्रोल तो इतना ही साइज का रहेगा, उसी के बीच में कंट्रोल करेंगे। तो यहाँ पे हमको कैम भी लगाना पड़ेगा और कैम इस हिसाब से लगाना पड़ेगा कि जो हमारा परफेक्ट काम करे। तो ये हमारा जो चार गो किट है इसके ऊपर शायद आपको कुछ डाउट नहीं है। अभी हमारा रेजिस्टेंस वन के लिए रेजिस्टेंस वन का भी आपका एनओ ही रहता है। तो ये हमारा एनओ हो गया और यहाँ 110 वोल्ट सप्लाई हो गया और यहाँ हम रेजिस्टेंस वन का कॉन्टेक्टर लगा दिए। अब क्या है, इसका भी सिंबल यही सेम टू सेम रहेगा कि हमारा रिवर्स फॉरवर्ड दोनों तरफ ही काम करेगा, ठीक है।
तो अभी एक हाथ हम जोड़ दिए, एक हाथ किस लिए जोड़ दिए कि जब हमारा ये मोटर घूमेगा तो एकदम धीरे धीरे चालू होगा। जैसे गाड़ी में एक नंबर में डालिएगा तो क्या होगा, थोड़ा सा धीरे धीरे पिकअप लेता रहता है, और पाँच नंबर में जब डालेंगे तो पूरा फुल स्पीड हो जाएगा। तो जिसके पास मान लीजिए कि कौन सा प्लांट में कितना स्टेप का रेजिस्टेंस बॉक्स है हमको पता नहीं है, तो जिसके पास भी एक स्टेप का रेजिस्टेंस बॉक्स है उसको सिर्फ इसी को एक किट से ही आपको कनेक्शन करना है, एकदम सिंपल है। बाकी जो जैसा है सेम टू सेम है। अगर मान लीजिए आपके पास ये ब्रेक वाला थायरिस्टर वाला कॉन्टेक्टर नहीं लगा हुआ है या ब्रेक आपका मोटर का टर्मिनल से ही कनेक्शन दिया हुआ है, तो ये किट को आपको छोड़ देना है, कनेक्शन करना ही नहीं है। और अगर न्यूट्रल वाला आपको इंटरलॉक नहीं देना है तो इसको भी छोड़ देना है, इस पर भी कुछ कनेक्शन नहीं करना है और इस पर भी कुछ कनेक्शन नहीं करना है। लेकिन 110 वोल्ट आपको सीधा आ रहा है तो रेजिस्टेंस वन अगर एक स्टेप रहेगा तो बस आपका तीनों किट काम करेगा। एक हो गया आपका रिवर्स, एक फॉरवर्ड और एक रेजिस्टेंस वन, एकदम क्लियर हो गया। अगर इसको ऑटो में बनाना है तो उसके लिए तो मैं ऑलरेडी आपका डायग्राम बना के समझा चुका हूँ एक्जुलरी होस्ट में, उस वीडियो को आप देख लीजिएगा तो आपको डाउट क्लियर हो जाएगा। अभी दोस्तों जिसके पास आपका दो रेजिस्टेंस बॉक्स है, तो दो रेजिस्टेंस बॉक्स है तो आपको तो दो ही को कंपनी लगा के दिया है। किस हिसाब से लगा के दिया है, मोटर के अनुसार दिया है कि मेन होस्ट में जो मोटर है वो हमारा कितना स्टेप में स्मूथली चालू हो जाएगा। तो यहाँ भी हमारा एनओ ही रहता है, तो हम यहाँ रेजिस्टेंस टू लिख देते हैं। तो रेजिस्टेंस टू का कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा तो क्या होगा, मोटर थोड़ा गर्म कम होगा, रेजिस्टेंस बॉक्स कम होगा गर्म। तो इसी टाइप से दोस्तों master controller का कनेक्शन करना पड़ता है। पहले आपका रिवर्स फॉरवर्ड का करना पड़ता है, ब्रेक रहे या ना रहे मोटर टर्मिनल से दे, और बहुत से प्लांट में दे दिया हुआ रहता है, और न्यूट्रल किट भी आपका बाईपास किया हुआ रहता है। तो ये दोनों किट अगर आपको कनेक्शन करना है तो मैं जिस तरह आपको समझाया सेम टू सेम कनेक्शन कीजिए। और अगर एक रेजिस्टेंस है तो एक रेजिस्टेंस का कनेक्शन कीजिए, रिवर्स फॉरवर्ड और रेजिस्टेंस वन। अगर दो का है तो दो का कीजिए। जितना हाथ आप जोड़िएगा उतना वायर बढ़ेगा, उतना कनेक्शन बढ़ेगा। अब जैसे मैं यहाँ पे पूरा जोड़ देता हूँ जितना सारा है, हम रेजिस्टेंस थ्री जोड़ देते हैं, रेजिस्टेंस आपका फोर जोड़ देते हैं, उसके बाद आपका रेजिस्टेंस फाइव जोड़ देते हैं। तो जहाँ पे जितना रहेगा उतना ही ना हमको जोड़ना पड़ेगा। अगर जहाँ पे है ही नहीं तो वहाँ पे हम कैसे जोड़ेंगे। तो इसी तरह दोस्तों होता है कनेक्शन।
master controller का। और इसके बारे में मैं जिस तरह आपको समझाया हूँ, कोई भी यूट्यूब चैनल में आपको ये वीडियो मिलेगा भी नहीं और इस तरह आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस शेयर करेगा ही नहीं। कोई भी प्राइवेट कंपनी में मिला के देख लीजिएगा, एक दूसरे के पास से थोड़ा सा एक्सपीरियंस उधर लेने जाइएगा ना तो थोड़ा सा हट के ऐसे हट जाएगा, मतलब आप उसका जान मांग लिए हैं। अरे थोड़ा सा जानकारी दे देगा तो क्या हो जाएगा। इसीलिए दोस्तों मैं ये यूट्यूब चैनल चालू किया कि जितना भी फ्रेंड काम सीखना चाहता है मैं ज़रूर कोशिश करूंगा सिखाने का। आप, आपको अगर सीखने का इच्छा है तो सीखिए। अगर मान लीजिए बहुत से आदमी है सीखना नहीं चाहता है तो उससे कुछ भी दिक्कत नहीं है। अगर आपको सीखना है तो सीखिए, नहीं सीखना है तो फिर भी कुछ दिक्कत नहीं है। लेकिन रेजिस्टेंस बॉक्स ये जो होता है, ये मैं जहाँ तक समझता हूँ, ये जो आपका master controller में कनेक्शन होता है, चाहे ये रेजिस्टेंस बॉक्स रहे, कितनों भी स्टेप का कनेक्शन करने में आपको कुछ भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। एक स्टेप रहेगा तो बस तीन किट का कनेक्शन करना है। अगर आपका मान लीजिए कि आपका रेजिस्टेंस थ्री तक है तो एक दो तीन चार, चार गो का कनेक्शन करना है। पाँच रहेगा तो बस पाँच गो, छः रहेगा तो छः गो। बहुत ही सिंपल है। बहुत सा आदमी को क्या होता है, डाउट हो जाता है master कंट्रोल को देख के। क्या होता है, इसके अंदर ढेर सारा किट रहता है, अब कौन किस में जोड़ेंगे। तो आपको एक ही चीज़ मेन इंपॉर्टेंट होता है कि जब भी आप कनेक्शन कीजिए तो किट को देख देख के कीजिए। पहले आपको रिवर्स वाला करना है, उसके बाद फॉरवर्ड वाला करना है, उसके बाद ही आपका रेजिस्टेंस वाला करना है। और ये जो ब्रेक वाला और न्यूट्रल वाला कोई कोई जगह में रहता है, कोई कोई जगह में नहीं रहता है। इस टाइप का भी कमेंट हमको बहुत आदमी किया है कि हमारे पास ब्रेक के लिए कॉन्ट्रैक्टर नहीं है, हम क्या करें। तो ब्रेक के लिए जब है ही नहीं तो आप कनेक्शन कहाँ से कीजिएगा। ब्रेक वाला छोड़ देना पड़ेगा क्योंकि वो तो मोटर टर्मिनल से दिया हुआ है ना। और ये न्यूट्रल वाला प्रोटेक्टिव पैनल जो मेन कॉन्ट्रैक्टर है उसके साथ master controller का इंटरलॉक दिया हुआ नहीं, ऑलरेडी आप ड्यूटी आने से पहले ही बाईपास करके रख दिया है। अगर आप चाहिएगा तो इसका कनेक्शन दे सकते हैं, कोई बड़ा बात नहीं है, और नहीं भी दे सकते हैं। अगर प्रोटेक्टिव पैनल वाला वीडियो आप नहीं देखे तो देख लीजिएगा, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये master controller का जो कनेक्शन है पूरा समझ में आ गया है। फिर भी अगर कुछ डाउट है तो ज़रूर आप कमेंट करके हमको बताइएगा, मैं जितना हो सके आपका हेल्प करूंगा। क्योंकि ये जो यूट्यूब चैनल है मैं प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस शेयर करता हूं और जितना हो सके आप लोगों का हेल्प करता हूं। अगर आप मेरा यूट्यूब चैनल में पहली बार आए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। जितना ज़्यादा शेयर कीजिएगा उतना आदमी के पास पहुंचेगा और मेरा यूट्यूब चैनल के बारे में मालूम हो जाएगा। नमस्कार।